नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्राथमिक शिक्षक भर्ती की और उसके बाद में हम लोग बात करेंगे बिहार से आने वाली एक बम्पर भर्ती की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की अथेंटिक अपडेट्स मिलती रहें। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार फिर से स्पष्ट कर दूं कि यह चैनल किसी भी पार्टी, किसी भी दल का कभी भी कोई भी समर्थन नहीं करता है। छात्र हित की जो भी बात होती है उनको उन्हीं बातों को आगे लाया जाता है। एक बात और स्पष्ट कर दूं कि जितनी भी पार्टियां हैं, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो बसपा हो, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो आप पार्टी ही क्यों ना हो, कोई भी सरकारें हो, वो छात्र हितों को ध्यान नहीं देती हैं। किसी भी राज्य की कोई भी भर्ती हो, चाहे किसी भी दल की सरकार हो, भर्तियों में हमेशा लेट लतीफ़ी होता है, भर्तियों में हमेशा से पेपर आउट होता है। आपने हाल ही में राजस्थान में भी देखा देखा होगा, उत्तर प्रदेश में तो आप लोग लगातार देख रहे हैं अड़सठ हज़ार, उनहत्तर हज़ार एल टी ग्रेड जो भी भर्तियां हैं, चाहे वो टी जी टी पी जी टी की ही क्यों ना हो। और इसीलिए आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे समाजवादी पार्टी की तरफ से जो लगातार आजकल ट्वीट किए जा रहे हैं, लगातार बयानबाजी की जा रही है कि शिक्षा मित्रों को शिक्षा मित्रों का होगा समायोजन और बनाए जाएंगे सहायक अध्यापक। इसको लेकर के विद्यार्थी लगातार विचलित हो रहे हैं। विद्यार्थी लगातार मुझे फोन कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं कि सर और केवल शिक्षा मित्रों का ही समायोजन होगा। तो ऐसा तो नहीं है कि केवल शिक्षा मित्रों का ही समायोजन होगा, लेकिन शिक्षा मित्रों की जो संख्या है वो कम नहीं है। उत्तर प्रदेश में लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा शिक्षा मित्र हैं। अगर कोई नियमावली के आधार पर चूंकि सरकार चाहे तो वो कुछ भी कर सकती है, कम से कम जो शिक्षा मित्र टीईटी पास है उनका तो समायोजन सरकार कर ही सकती है, चाहे भारांक में छूट दे करके, चाहे कट ऑफ इत्यादि को छूट दे करके। तो लगभग पैंतालीस हजार से ज़्यादा शिक्षा मित्र ऐसे हैं जो पहले से ही टीईटी पास हैं। और अगर इस बार का जो टीईटी होता है उसमें भी लगभग पंद्रह बीस हजार शिक्षा मित्र अगर पास हो गए तो साठ सत्तर हजार शिक्षा मित्र पास हो जाएंगे और लगभग इतनी ही जो पोस्टें हैं वो उत्तर प्रदेश में खाली हैं। इसी को लेकर के विद्यार्थियों में चिंता है और विद्यार्थियों का यह कहना है कि जब समाजवादी पार्टी की तरफ से लगातार शिक्षा मित्रों के बारे में बयानबाजी की जा रही है तो एक बार B ED BTC वालों के लिए कोई ट्वीट क्यों नहीं आ रहा है, कोई बयानबाजी क्यों नहीं की जा रही है कि हमारी सरकार आएगी तो हम B ED और BTC वालों के लिए प्राथमिक शिक्षक भर्ती करेंगे। भर्तियों की तो बात की जाती है, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती की जो बात है वो कभी भी समाजवादी पार्टी की तरफ से नहीं की गई कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती होगी और एक खुली भर्ती होगी। हालांकि समाजवादी पार्टी की तरफ से तो और जो अखिलेश यादव, बहुत सारे जो लोग हैं उनकी तरफ से हमेशा से कहा गया है शिक्षा मित्रों के बारे में, लेकिन आज फिर से बहुत सारे समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है। ये आज ही का समाचार पत्र है जिससे बवाल हो गया है। लिखा है, सपा की सरकार बनी तो शिक्षा मित्र बनेंगे शिक्षक। समाजवादी शिक्षक सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रोफेसर बी पांडे ने कहा कि प्रदेश में समाजवादी सरकार बनने पर पुरानी पेंशन बहाल होगी, शिक्षा मित्रों को पुनः अध्यापक बनाया जाएगा। बी पांडे जनपद आगमन पर पार्टी कार्यालय पर सोमवार को विचार गोष्ठी को संबोधित कर रहे थे। सोमवार यानी कल। उन्होंने कहा कि अनुदेशकों का मानदेय सत्रह हजार पाँच सौ होगा, प्रेरक का पद जो समाप्त कर दिया गया उसे पुनः बहाल किया जाएगा। तो अगर शिक्षा मित्रों को सम्मान देना है तो सम्मान देने का मतलब केवल परमानेंट नौकरी नहीं होती है। अगर इन्हीं शिक्षा मित्रों को अगर आप चपरासी बना दोगे, परमानेंट कर दोगे, तो क्या उनको सम्मान मिल जाएगा? चपरासी बनना पसंद नहीं करेंगे। और अगर इनका जो है सारा मामला वेतन का है, अगर आप लोग इनका वेतन बढ़ा देंगे तो वो भी एक सम्मानजनक पोस्ट हो जाएगी। यही प्राइमरी के जो मास्टर होते हैं इनका वेतन अगर पचास हजार से लेकर के कम कर दिया जाए, दस हजार कर दिया जाए, भले ही परमानेंट रहे, तो कोई इनका सम्मान नहीं होगा। सारा का सारा सम्मान जो होता है वो वेतन की वजह से आजकल हो रहा है। और अभी कुछ दिन पहले भदोही में भी जब अखिलेश यादव वहां पर आए थे तो वहां पर भी इन्होंने यही कहा था कि एक लाख अंठावन हजार शिक्षा मित्रों को समायोजित करने के साथ में ही पुरानी पेंशन को बहाल किया जाएगा। और इसी तरीके के ट्वीट जो है वो आजकल किए जाते हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि समाजवादी पार्टी को एक बार जो है प्राथमिक शिक्षक भर्ती की खुली भर्ती के बारे में भी ट्वीट करना चाहिए और स्पष्टीकरण देना चाहिए। इस तरीके की मांग मैंने पहली बार नहीं की है, कई बार की है। चूंकि समाचार पत्र हों, चाहे वो बड़े-बड़े मीडिया हाउसेज हों, सभी के माध्यम से ये जानकारी दी जाती है। केवल और केवल जब कोई भर्ती की बात आती है तो केवल शिक्षा मित्रों की बात आती है। शिक्षा मित्रों के अलावा कभी भी सहायक अध्यापक की भर्ती की बात समाजवादी पार्टी की तरफ से नहीं की जाती है। ये देख सकते हैं आप लोग, ये जो ट्वीट किए जा रहे हैं समाजवादी पार्टी के नेताओं के द्वारा और जो अखिलेश यादव हैं उनके द्वारा भी जो भदोही में जो मीटिंग हुई थी उसमें भी समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई थी। प्रदेश अध्यक्ष हैं ये समाजवादी पार्टी युवजन के, इन्होंने भी ट्वीट किया है और ट्वीट में इन्होंने यही कहा है कि जैसे ही समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी एक बारह घंटे के अंदर शिक्षा मित्र बनेंगे सहायक अध्यापक। और शायद अखिलेश यादव को एहसास नहीं है छात्र शक्ति का कि छात्र चाहेंगे तो क्या हो जाएगा और जो वो बोल रहे हैं, जो बुलवा रहे हैं अपने समर्थकों से, उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। क्या शिक्षा मित्रों के अलावा कोई इस प्रदेश में नहीं रहता है? और खैर छोड़िए, ये आप लोग तय करिएगा और आप लोग जो सपा के समर्थक हों वो जाकर के अखिलेश यादव को समझाएं कि ऐसे ट्वीट ना करें और अपने नेताओं पे कहें कि लगाम लगाएं, जो करना हो सरकार आएगी तब करें, मगर इस तरीके का अगर बयान देंगे तो उनका छीछा लेदर तो हो ही रहा है, आगे और छीछा लेदर होगा। अब अगली जो सूचना है कि बिहार पीसीएस में, में पदों की संख्या बढ़ी।
बिहार में पीसीएस की भर्ती आने वाली है और लगभग 103 पद और बढ़ गए हैं और 600 से ज़्यादा पदों पर भर्ती होगी और बहुत जल्द इसका विज्ञापन जारी होने वाला है। ये आज ही का समाचार पत्र है जिसमें लिखा हुआ है सड़सठवीं BPSC में 103 और रिक्तियां और अब कुल 606 पदों के लिए विज्ञापन दो दिनों में, अगले दो दिनों में विज्ञापन जो है वो जारी कर दिया जाएगा। नीचे लिखा है कि सड़सठवीं BPSC में डीएसपी सहित कई अन्य पदों की 103 रिक्तियां शामिल होंगी। एक दो दिनों में आयोग को इन रिक्तियों के मिल जाने की उम्मीद है और इसके बाद परीक्षा का जो विज्ञापन है वो निकाल दिया जाएगा। नीचे लिखा हुआ है कि नई रिक्तियों के आने के बाद इनकी कुल संख्या 606 हो जाएगी। वर्तमान में यह 503 है, जिनमें एसडीएम के 88 और ग्रामीण विकास पदाधिकारी के 133 पद शामिल हैं। 103 पद जो आने वाले हैं उनमें बिहार पुलिस सेवा के अंतर्गत डीएसपी समेत तीन चार विभागों की रिक्तियां हैं। लिखा है BPSC ने अभी सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का विज्ञापन नहीं निकाला है और इनके आते ही विज्ञापन निकाल दिया जाएगा। किसी वजह से यदि अगले एक या दो दिन में रिक्तियां आयोग को नहीं मिल पाई तो 503 रिक्तियों के साथ ही विज्ञापन निकाल देगा और बाद में ये रिक्तियां सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता में शामिल कर ली जाएंगी। चूंकि जब तक परीक्षा नहीं हो जाती है तब तक पदों को जोड़ा जा सकता है। राज्य के सड़सठवीं BPSC परीक्षा का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और शुरू में ये रिक्तियां जो थी लगभग 300 थी और अब लगभग 600 के पार पहुंच गई हैं। तो ठीक है दोस्तों, फिलहाल ये हो गया वीडियो और बहुत सारे विद्यार्थियों को बुरा लगा होगा चूंकि समाजवादी पार्टी की तरफ से इस तरीके की सूचना दी गई है और वो सूचना मैंने आप लोगों को बताई है। तो सूचना तो मैं बताऊंगा ही, मेरे वीडियो में कमेंट करने से अच्छा है कि अखिलेश यादव के जो ट्विटर हैंडल है वहां पर आप लोग कमेंट करके उनको समझाएं, या जो ऐसे नेता जो बयान दे रहे हैं बीबी पांडे जैसे, इन नेताओं को समझाएं और जो क्लियरिफिकेशन है वो जाकर के वहां पर करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।